नामस्कार साथीयों जैसा कि पिछले लेक्शर में आप लोगों ने पढ़ा होगा na like current chopping के बारे में तो उसमें एक टर्म यह आया था कि current chopping को reduce करने के लिए या कम करने के लिए या खतम करने के लिए हम resistant switching का प्रयोग करते हैं तो आइए आज हम लोग resistant switching के दौरान जो मेरा प्रास्पेक्टी बॉर्टेज डेबलप होता था उसी प्रास्पेक्ट्य купो लिमिट करने के लिए आप चोंप का यूज करते हैं तो अब ही हम थोड़ा एक जन्दल में आप को बता देते हैं करेंट कंग से तो एक जो मेरा resistance switching से तो एक मेरा current chopping reduce होता है current chopping reduce होता है दूसरा मेरा rate up rise up striking voltage ये भी reduce होगा तीसरा मेरा striking voltage का peak ये भी reduce होगा किसे resistance switching से तो resistance switching में हम ये बार बार बता रहें आपको कि current chopping reduce होता है और साथ ही साथ rate up rise up striking voltage reduce होता है और striking voltage का जो peak value है वो भी reduce होता है तो आपको अगर याद हो तो आप देखे होंगे कि restriking voltage मेरा कुछ इस type का बन के आता था restriking voltage मेरा कुछ इस type का बन के आता था या इस तरीके से वो आक्सिलेट करता है तो यहां पर हम क्या करेंगे रजिस्टेंस स्विचिंग की सहायता से इसी आक्सिलेशन को हम खतम करेंगे यह जो आक्सिलेशन यह चल रहा है यह आक्सिलेशन लगभग 0.1 मिलिसेकंड तक चलता है और हम क्या चाहते हैं हम इसी आक्सिलेशन को खतम करना चाहते हैं और इस आक्सिलेशन को खतम करना चाहते हैं इसके लिए हम क्या करते हैं कि resistance switching का यूज करते हैं अच्छा इस resistance switching का यूज समझने से पहले आईए एक और एक जामपल पर हम discussion करते हैं फिर हम इस topic पर आते हैं अगर आप को याद हो हम measurement की बात करें तो measurement में हम जब कोई भी measuring instrument document बनाते हैं ठाउन बड़ने लोड़ो में लीटर पाइब को में जिल करने के लिए हमने वोल्ट मीटर बनाई तो आप देखते होंगे जो मेरा वोल्ट मीटर होता है ऑगर मैं इस तरीके से वोल्ट मीटर को मैं वोड़ों में और यहाँ पर यह मेरी कोई नीडिल्ट यहां पर यह मेरी ऐसे कोई निडिल है इधर मानलीजेश जीरो वोल्ट है और यदर 20260वोल्ट है तो आप देखते होंगे वोल्ट मीटर जैसे ही आप सप्लाई कनेक्ट करते होंगे यह वोल्ट मीटर यहां जीरो पर रहेगा जीरो से इधर आगे सीधे 230 पर आपे रुकेगा लेकिन 230 पर आपे सीधे नहीं रुकता है यह 230 पर कुछ इस तरीके से आदसे 230 के आगे पीछे आगे पीछे आदसेında करते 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 धीरे धीरे जाके 230 पर रुकता है अगर 230 वोट की supply में connect करता हूँ तब लेकिन अगर यही acceleration अगर काफी देर तक चलता रहे मान लिजिए आधे गंटे एक गंटे चलता रहे तो आप ऐसा क्या ऐसा instrument design करना चाहते होंगे तो आपका जवाब आएगा कि बिल्कुल नहीं आईसा हम instrument design नहीं करना चाहते है कि जिसमें reading पढ़ने के लिए काफी हमको wait करना पड़े वो 230 वोट दिखाएगा तो जरूर लेकिन हो सकता आधे गंटे बाद यह जो acceleration है आधे गंटे बाद एक गंटे बाद दो गंटे बाद यहाँ पर यह जो acceleration ऐसे accelerate करते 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 रीडियूज होते होते जाके फिर 230 पर जाके रुके तो आप इस acceleration को खतम करने के लिए voltmeter में क्या provide करते हो damping voltmeter में आप damping का यूज करते हैं अगर आपको याद हो तो damping आपका तीन तरीके का होता है अगर आपको याद हो तो एक होता है air friction damping air friction दूसरा होता है fluid friction fluid कहें या liquid fluid कहें या liquid liquid friction damping और तीसरा होता है ED current तीसरा होता है ED current damping ED current damping अच्छा ये करता क्या है इस चीज़ को आईए हम लोग समझते हैं तो अगर मैं एक जंदल सा मुझे जो याद आ रहा है इस टाइम जो ammeter हो या वोल्ट मीटर हो उसका मैं figure अगर मैं बनाना चाहूं तो अगर ये मेरा needle है मुझे जितना याद आ रहा है मैं वैसे ही कुछ बनाना चाहा रहा हूं ये मेरा needle है और इसमें ये लिखा हुआ यह माली जीरो है यह 230 तक का है और निडिल से ही हमारा connect रहता है damping equipment हम यहाँ पर मान लेते हैं कि air friction हम damping provide करते हैं air friction यह कुछ ऐसा बना होता यह यह कुछ ऐसा बना होता है और यह cylinder के आकार का होता है यह होता क्या है जैसे जैसे मेरा निडिल यह आगे की ओर चलता है वैसे वैसे यह cylinder भी मेरा आगे की ओर चलता है तो इसने मैं क्या देखता हूँ जब यह मेरा आगे की ओर चलेगा तो यहाँ पर जो air रहेगी यहाँ पर जो air रहेगी वो क्या होगी वो इधर आना चाहेगी वो आगे की ओर बढ़ेगी तो यहां से जब यह किनारे खिनारे जब air आगे जाएगी तो यही पर इसमें friction होगा यही पर इसमें friction होगा और इसी friction के कारण ड्रैंपिंग प्रवाइड होता है होता ये है होता ये है जब ये मेरा needle इस direction में घूमता है तो ये आगे की और जाता है तो यहां से air इसके side से friction करते हुए जाती है तो इस friction के कारण इस friction के कारण एक heat develop होती है heat develop होती है वही हमारा damping का काम करता है तो अगर आप ये देखें चाहे आप air friction की बात करें, चाहे flute friction की बात करें, चाहे ED current friction की बात करें, तीनों में होता क्या है? तीनों में जो मेरा friction है, तीनों में मेरा जो friction वो heat के farm में convert करता है यहां तक अब आपको बास समझ में आई होगी कि जो हम अभी voltmeter बनाते थे जो voltmeter मेरा ऐसे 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 oxalate करता था इस oxalation को damp करने के लिए हमने क्या लगा या तो हम air friction यूज किये या तो fluid friction यूज किये तीनों में ही हमारा friction ही आता और वो friction क्या करता है heat के farm में convert करता है तो आप जानते हैं कि जो मेरा striking voltage है सबसे पहले striking voltage जैसे circuit breaker contact के एकरास develop होता है वो क्या करता है बहुत तेजी से oxalate करता है वो oxalate करते करते धीरे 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 करते करते लगभग 0.1 millisecond में recovery voltage के बराबर आता है तो यह जो oxalation है इस oxalation को मैं damp करना चाहता है इस oxalation को damp करने के लिए मुझे circuit में कुछ ऐसा element लगाना होगा कि इस oxalation को damp करते या तो heat के farm में इसको energy destroy करते तो अगर यहाँ पर आप देख रहेते कि heat के farm में convert करने के लिए air friction, fluid friction, ED current तीनों का यूचिया जाता था लेकिन अगर हम electrical circuit इस voltage की बात करें अगर इस voltage को मुझे damp करना है इस restriking voltage को मुझे damp करना है तो circuit में ऐसा कौन सा मैं element लगाऊंगा इसी चीज का मुझे जिक्र करना है तो अगर circuit में element की हम बात करें तो circuit के element हमारे resistance होते है capacitance होता है, inductance होता है तो अगर inductance का example लिया जाया तो inductance में मैं यह देखता हूँ कि inductance energy को store करता है इसी तरीके से मेरा capacitor है capacitor भी energy को store करता है लेकिन जो resistance है resistance energy को store नहीं करता है energy को heat के farm में convert करता है या heat के farm में destroy करता है तो मतलब मेरा यहाँ पर यह आया कि अगर इस acceleration को समावत करना है इस acceleration को समावत करना है तो अगर हम circuit में resistance प्रवाइड कर दें circuit में resistance प्रवाइड कर दें तो यह क्या करेगा, इस oxalation को heat के farm में convert कर देगा, heat के farm में convert कर देगा, तो यह oxalation समाप्त हो जाएगा, यहां तक आपको बात समझ में आ रही होगी, अब चलिए हम आगे चलते हैं, एक जनरल सा इंट्रोडक्शन था अभी सारी चीजें आपको फिर से सारी चीजें फिर से मैं बताऊंगा जितनी भी बात मैं बताया हूँ फीगर के माध्यम से मैं आपको समझाऊंगा या सा आप लोग ध्यान से देखते रहिएगा बहुत ही आसान टापिक है और इसको हम लोग अच्छे समझते हैं इसमें क्या होता है कैसे होता है जिससे कि हम एक्जाम में अच्छे से इसको लिख पाए या इससे रिलेटेट कोई भी अब्जेक्टिव कुश्चन हो तो उसको हम साल कर पाए तो आप सबसे पहले एक ऐसा सर कि लेते हैं क्योंकि जो हमारा रिस्ट्राइकिंग बोल्टेज है या प्रास्पेक्टिव बोल्टेज है यह सब कहां डेबलाप होते हैं जब सर्कीट ब्रेकर मेरा ओपेन होना स्टार्ट होता है और उस कंडिशन में उस कंडिशन में प्रास्पेक्टिव बोल्टेज circuit लेते हैं तो जैसे कि पुराने टापिकों में या पहले जो टापिक पढ़ाए गए हैं उसी अनुसार में एक circuit ले लेता हूँ यह आप मानिये यह मेरा circuit है इससे मेरा source जुड़ा है यह कितने भी voltage का उससे मतलब नहीं है अब इस source में से यह circuit का parameter दिखा देते हैं इंड़क्टर दिखा देते हैं इसी तरीके से केस्टेंस दिखा देते हैं और यह मेरा circuit breaker के contact है इधर वाला fix contact है यह वाला moving contact है और यह मेरी कोई line जा रही है यह मेरी कोई ऐसे line आगे जा रही है और इसमें हुआ क्या इसमें हुआ यह कि यहाँ पर start circuit आ गया resistance हमने इस circuit का क्यों नहीं सो किया रजिस्टेंस हम इसलिए सो नहीं किये है क्योंकि जब line मेरी start circuit की condition में होगी तो उस time resistance लगबग 0 के बराबर होगा इसलिए हम resistance नहीं सो किये हैं और हम resistance switching यूज करते हैं resistance switching कहा पर लगाते हैं वो circuit breaker के contact के एक्रास लगा देते हैं तो यह मेरा माल लीजिए जो resistance switching के लिए मैंने resistance लगाया हूँ यह resistance मेरा variable resistance होता है यहां तक समझने में तो कोई दिक्कत आ नहीं रही होगी मैं समझता हूँ अब एक figure में और ड्रा करता हूँ यह देखिए माल लीजिए यह bus bar है यह आपको क्या है bus bar है वो कितने भी के बस बार हो इससे मतलब नहीं है resistance switching हमें समझना है यह bus bar हो जैसा कि आप जानते हो जब bus bar से मैं आगे बढ़ता हूँ तो उसमें bus isolator होता है circuit breaker होता है CT होता है circuit तो ऐसे आगे करके line isolator होता है तब कहीं जाके supply हमारे लोड को जाती है लेकिन यह सब यहाँ पर मैं ड्रा नहीं करूंगा मैं क्यों circuit breaker के contact सो करूंगा मैं आपको resistance switching समझाना चाहता हूँ यह मेरा राजिस्ट यह मेरा circuit breaker का contact है यह अगर यह मेरा यह फिक्स कांटेक्ट हो गया और इसी से जुड़ा हुआ इसी से जुड़ा हुआ एक मेरा moving contact है कि इसी से जुड़ा हुआ क्या है मेरा एक moving contact है यह यह supply मेरी जा रही है हाँ एक चीज़ यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो मैं यहाँ पर resistance connect करता हूँ, एक spare gap की सहायता से connect करता हूँ, वो spare gap क्यों करता हूँ, अभी आपको सब पता चल जाएगा, आप इसको देखते रहिए, ये देखिए, ये मेरा spare gap हो गया, फिर मैं एक resistance connect कर दिया हूँ, और ये, ये मैं resistance connect कर दिया हूँ, आप चुंकि देखिए, fixed contact और moving contact दोन की healthy condition होगी, तो मैं इस चीज को यहाँ पर लिख देता हूँ, healthy condition, healthy condition, अब एक दूसरा figure हम लोग बनाते हैं, और उसमें हम faulty condition का figure सो करते हैं, तो आप देखेंगे, इसी तरीके से, ये बस बार हुआ, बस बार के बाद, ये मेरा fixed contact, ये मेरा fixed contact है, और चुंकि इसमें fault है, तो ये open होगा, circuit breaker का contact open होगा, ये क्या हो गया, moving contact, और इधर ये कहीं load से correct है, और किस condition में, जब इसमें fault आया है, और यहाँ पर जब fixed contact से moving contact open होगा, तो यहाँ पर एक arc develop होगी, यहाँ पर arc develop हो जाएगी, ये, और जो मेरा resistance होगा, वो मेरा resistance होगा, जो resistance switching के लिए हम लगाए है, अब वो सीधे इससे connect हो जाएगा, वो, अब यहाँ पर मैं spare gap नहीं दिखाया हूँ, वो क्यों नहीं दिखाया हूँ, अभी आपको आगे में समझाते हुए, आगे बढ़ता हूँ, तो इतना figure आप समझ पा रहे हूँगे, अब लगे हाँ, चलिए हम लोग एक voltage का भी figure ड्रा कर लेते हैं, जो मेरा striking voltage circuit में develop होता है, मैं उसको भी ड्रा कर लेता हूँ, यह देखिए, यह, यह मेरा time है, यह time को present करेगा, और यह मेरा voltage को present करेगा, तो आप देखते होंगे, striking voltage को इस तरीके का, कुछ इस तरीके से, कुछ यह, ऐसे करके, फिर यह जाके सीधे, recovery voltage के बराबर हो जाता है, यह, यह, यहां पर आप देख रहे होंगे, और, यह मेरा किस चुच का voltage है, यह striking voltage है, जब मेरा resistance switching यूज नहीं होता है, और जब मैरा resistance switching यूज कर देता हूं, जब मैरा resistance switching यूज कर देता हूं, तो मेरा यही voltage, यही circuit breaker, कांटेक्ट एक रास वोल्टेज कुछ इस तरीके से डेवलाप होता है तो इसको इन सब का नाम दे देते हैं यह मेरा है आकसी लेटरी रिश्ट्राइकिंग वोल्टेज आकसी लेटरी रिश्ट्राइकिंग वोल्टेज और यह मेरा है Damped Restriking Voltage Damped Restriking Restriking Voltage और यह वाला point मेरा है Recovery Voltage क्या है? Recovery Recovery Voltage Recovery Voltage यहाँ तक यह आपको सारी चीज़ें दिख रही होगी अब इसमें एक किस्टफ जब हम आगे लिखते चलते हैं और आपको समझाते चलते हैं यह हुआ क्या जब हमारा circuit breaker का contact open होता है आप जानते हो उसके circuit breaker के contact एक राया से एक striking voltage develop होता है आपको यह भी पता वो striking voltage हमारा लगभग 2VM के बराबर होता है होता एक नहीं होता अगर होता ही है 2VM के बराबर है लेकिन जो वो आठीलेट करता है वो बहुत उसका जो time period हम लोगों निकाला था वो microseकेंड में हुआ करता था और हम लोगों ने ये भी जाना था कि वो जो microseकेंड में उसका time period होता था लेकिन वो लगभग 0.1 millisecond में circuit के resistance के कारण damp out हो जाता था लेकिन हम लोगों ने यहाँ पर जो resistance दिखाया है यह circuit का resistance नहीं है यह हमने एक extra resistance लगाया है इसी को हम resistance switching कहते हैं वो जो हमने resistance लगाया है वो एक spare gap की सहायता से लगाया है spare gap की सहायता से एक variable resistance हमने लगाया है इसी को हम resistance switching कहते हैं resistance switching के सहाइता से क्या होता है अभी आपको हमने बताया था कि striking voltage reduce होता जो striking voltage है या जो सर्ज voltage है या जो prospective voltage है उसका मान घटता है उसका मान reduce होता है तो आप देखिये striking voltage लगबाग इसका पीक यहां तक जा रहा था लेकिन हम हमारा घट के कहां तक आ गया यहां तक आ आपा to po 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 by City St adhering कितना ऑफ दोगा कितना सिवान कितना तेजी से बढ़ा रहा था लेकिन सब्वेस्टेन सीचे कर लिए तो सच Went यूज कर लिए तो आप देखते हैं यह इसकी तुलना में ये वाला घट गया डैमपे, रजिस्टेंस स्विचिंग आपने जैसे यूज किया डैमपिंग के कारण ये आपका इसका बोल्टेज घट गया तो आप यहाँ पर ये देखते हैं कि rate of rise of striking voltage भी घट रहा अगर rate of rise of striking voltage घटेगा तो आर्क बुझाना ज्यादा आसान होगा यहाँ तक आप समझ पा रहे होंगे अब आईए चलिए हम लोग एक-एक point लिखाते हैं और समझते हुए चलते हैं तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे यहाँ पर लिखेंगे circuit breaker circuit breaker contact circuit breaker contact के एक्रास क्रे एक्रास इस पेर literal 2 इस पेर Конाल किस हाइंगї की सहाइंग्दा से की सहाइंगा-चल किस हाइंग्दा से अग एक वारियेबल वारियेबल एक variable रजिस्टेंस लगाते हैं जिसे रजिस्टेंस स्विचिंग कहते हैं रजिस्टेंस स्विचिंग कहते हैं आप यहां देख रहे होंगे यह स्पेर गयब है यह सर्किट ब्रेकर का कांटेक्ट यह फिक्स ऐग्स आंटेक्ट है तो Fault आने पर होता है कि जैसे मेरा यह Circuit Breaker का Contact ओपन होना इस्टार्ट करता है जैसे Circuit Breaker का Contact यहाँ पर ओपन होना स्टार्ट करेका आप यहाँ पर ध्यान दीजेगा अगर मेरा यह Fixed Contact है यह मेरा Moving Contact है और यहाँ पर माल लीजिए यह Source है यह ऐसे source connect है यह कुछ ऐसा यहां पर start circuit आपका आया हुआ है और यहां पर यह spare gap है और यह आपका resistance है यह वाला resistance है तो आपका देखिए आपका जैसे circuit breaker open होगा जो यह वाला जो voltage है यह voltage देखिए कहां अपलाई होगा यहां पर अपलाई होगा कि नहीं होगा इसके इसके है तो इसके बीस भी यही voltage same voltage यहां भी apply हो जाएगा अब जब यहां आगला पॉइंट लिकिए, फाल्ट की कंडीशन में, बाल्ट की कंडीशन में, इसपेर गईब, इसपेर गईब, इस्पियर गए आटोमेटिकली सार्ट हो जाता है सार्ट हो जाता है तथा तथा आर्क के आर्क के आर्क के पैरलेल में पैरलेल में कनेक्ट हो जाता है हो जाता है यहाँ पर देखिए हम क्या बता रहे हैं सर्किट ब्रेकर का जो यह इस्पेर गएब था त्षार रिजिस्टेंस सुचिंग के इस्पेर गएब था यह क्या हुआ आइनाइज हो गया और ये आइनाई जोने कारांट ये रजिस्टेंस मेरा सार्ट हो गया अब जो मेरी सर्किट ब्रेकर के कांटाइक एकरास जो आर्क था उसके पैरलल में ये मेरा रजिस्टेंस कनेक्ट हुआ अब जब इसके पैरलल में रजिस्टेंस कनेक्ट हो जाएगा तो यहां से जो मेरी fault current flow हो रही थी, वो fault current अब दो भागें बाट जाएगी, एक भाग कहां से जाएगा, इस resistance के थूँ जाएगा, और एक भाग इस के थूँ जाएगा, तो यही चीज़ को आईए हम लोग लिख लेते हैं, यहां पर लिखिए, लिखिए, इस इस्थिती में, हाइट करेंट, हाइट करेंट, दो भागों में, बट जाएगी, एक भाग, रजिस्टिन्स से, एक भाग, रजिस्टिन्स से, तथा दूसरा भाग, तथा दूसरा भाग, आर्क, आर्क की सहायता से, सहायता से, सहायता से, फ्लो होगा, हमने क्या लिखाया, एक भाग, यहाँ से, जो करेंट, फ्लो हो रही थी, एक भाग, यहाँ से, फ्लो होना, स्टार्ट कर दिया, और दूसरा भाग, यहाँ से, फ्लो होना, स्टार्ट कर दिया, एक भाग, रजिस्टिन्स की सहायता से, फ्लो कर रहा है, इस रजिस्टिन्स क नहीं होता तो टोटल की टोटल जो फार्ट करेंट थी मेरी इस इधर से फ्लो होना होता उसको टोटल की टोटल फार्ट करेंट को इसी रास्ते से फ्लो होना पड़ता लेकिन जब मेरा यहां पर जब मेरा रजिस्टेंस लगा है जब मैं रजिस्टेंस स्विचिंग का यूज ममटट गई एक भाग इस आर्क अवजा हो रहा है दूसरा आपको स्ट rozp कि आपकी कम हो जायगी Bednar करेंट की वैलू कम हो आपको सीधा मतलब है आइनाइजयर्जेयसन कम होंगा आर्क रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा इस कंडिशन में आर्क को क्विंच करना या आर्क को बुझाना ज़्यादा आसान होता है तो होता क्या है इसकी वज़ा से यहां इस सर्कीट ब्रेकर के कांटेक्ट एक रास आर्क मेरी बुझ जाती है या डायलेक्ट्रिक मीडियम की सहायता से आर्क मेरी डी आयनाईज हो जाती है अब इसी चीज़ को आईए हम दोग अगले पॉइंट में लिख लेते हैं इसको मैं हटा देता हूँ फिर उसके बाद लिखता हूँ लिखिएगा लिखिए इस इस्थिती में इस इस्थिती में आर्क की सहायता से सहायता से सहायता से बहने वाली फाइट करेंट घट जाएगी घट जाएगी जो की डाइलेक्ट्रिक मीडियम की सहायता से डाइलेक्ट्रिक मीडियम की सहायता से डी आयनाईज हो जाएगी तो जब यहाँ पर आर्क आप की ब्रेक हो गई या आर्क आप की डी आयनाईज हो गई तो इसका मतलब यह हुआ कि आपका circuit breaker पूरी तरीके से open हो गया अब कोई fart current प्रवाहित नहीं होगी और इस condition में होगा क्या जब मेरी कोई fart current प्रवाहित नहीं होगी मतलब यह हुआ कि circuit breaker के भी dielectric medium मेरा इतना ज्यादा आ गया कि वो current को break कर चुका है fart current को break कर चुका है तो उस condition में कोई fart current प्रवाहित होगी जब कोई fart current प्रवाहित नहीं होगी तो उस condition में होगा क्या जो मेरा यहाँ पर spare gap था जो start हो गया था वो spare gap पुनाहा बन जाएगा वो इस पेर गयब हुना हा बन जाेका, तो इसी चीज़ को हम लोग लिख लेते हैं, अगला पर लिखिये, आर्क एक्स्टिंगिस होने के पस्चाथ, आर्क एक्स्टेंगिस होने के बाद, इस्पेर गैप, इस्पेर गैप, इस्पेर गैप, इस्पेर गैप, पुना हाँ, मेंटेन हो जाता है, इस्पेर गैप, पुना हाँ, मेंटेन हो जाता है, इहाँ पर जो आर्क मेरी बनी होती एक टेड़ान में, एक करेंट इस इधर से फ्लो होती है, एक current is resistance के through flow होती है तो यह जो resistance के through flow हो रही है यह क्या करता इसको ज़्यादा से ज़्यादा heat के माध्या में convert कर देता है ज़्यादा से ज़्यादा heat के माध्या में convert करता चला जाता है तो जिससे जो auxiliary जो auxiliary इसमें develop होता है जो auxiliary develop होता है वो reduce हो जाता है और जो resistance switching के कारण हुआ क्या resistance switching के कारण जो मेरी acceleration था, जो मेरा acceleration था, वो heat में convert हो गया, वो heat में convert होके atmosphere में चला गया, तो क्या होगा ये जो आपका resistance switching है वो acceleration है, acceleration growth को भी limit करेगा, देख रहे हैं कि नहीं आप देख रहे हैं, आप यहां पर समझ पा रहे होंगे, कि जब resistance switching का हम use कर देते हैं तो होता क्या वो heat में convert करता है acceleration को अगर heat में convert करेगा तो acceleration growth आपकी limit होगी या acceleration growth आपकी reduce होगी जब आपने resistance switching का use किया तभी तो आपका damp होने के बाद बाद में ये बाद में आपका देखिए wave कैसे जा रहा है और उसके पहले जब आप resistance switching यूज नहीं किये थे तब कैसे हो रहा था तब auxiliary आपका हो रहा था अब आपका exponentially बढ़ता है और कहां तक बढ़ता है recovery voltage तक बढ़ता है recovery voltage क्या होता है मेरा system का voltage होता है system के voltage से मेरा कोई नुकसान नहीं है system का voltage तो होगा ही उससे कम तो voltage में कर नहीं पाऊंगा तो मैं क्या किया हूँ resistance की सहायता से इस acceleration growth को मैं reduce किया हूँ या limit किया हूँ या कम किया हूँ इसी चीज को मैं अपने language में लिख लेता हूँ लिखिए यहाँ पर अगला point लिखिए sun resistance के sun resistance यहां पर लिखे sun resistance वही resistance स्वुचिएंग sun resistance की सहायता से sun resistance की सहायता से की सहायता से सहायता से सहायता से auxiliary auxiliary ristriking auxiliary आक्सिलेटरी रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज की ग्रोथ लिमिट होती है तो यहां पर हमने क्या पाया कि जब हम रजिस्टेंस सुचिंग का यूज करते हैं तो हम यह पाते हैं कि जो आक्सिलेटरी ग्रोथ था या जो आक्सिलेशन था वो आक्सिलेशन मेरा डैम पाउट हो जाता है तो जो डैम होने के बाद अब मैं देखता हूँ जब आपको याद होगा जब हम लोगों ने निकाला था रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज की हम लोगों ने फ्रिक्वें निकाला था तो आपको याद होगा 1 by 2 under road LC यह आया था यह हमारा क्या कहला था natural frequency कहला था यह frequency of natural frequency of oscillation अब यहाँ पर चुकि हमने resistance लगा दिया है यह circuit में हमने CB contact एक रास हमने resistance apply कर दिया है यह resistance apply कर दिया है उसके कारण मेरी frequency क्या होगी हाला कि इसको देखिए derivative भी किया जा सकता है इसमें second order का equation बनता है तो उसको derivative कराने में काफी लंबा procedure है और वो आपको ज़्यादा अच्छे से तब समझ में आएगा जब आप control system पढ़ेंगे तो इसलिए मैं direct लिख यहाँ पर direct में लिख देता हूँ तो यहाँ पर लिखिएगा frequency of frequency of frequency of damped frequency of damped oscillation frequency of damped oscillation यह आपका होता है f बराबर 1 by 2 pi under would l by c upon 4 r square c square तो यह आपका क्या हो गया frequency of damped oscillation frequency of damped oscillation यह frequency of damped oscillation इस वाले की frequency है इस वाले की frequency है frequency of damped oscillation आप लोग देख पा रहे होंगे frequency of damped oscillation इस टाइम अभी बना हुआ है frequency of damped oscillation frequency of damped oscillation इहाँ पर थोड़ा सा mistake हो गया है आप इसको लिखिएगा 1 by lc frequency of damped oscillation तो अगर एक चीज़ यहाँ पर बात यह भी आती है कि यह frequency हमारी अगर 0 कब होगी तो 0 होने के लिए हमको resistance का कितना मान लगाना होगा resistance यहाँ पर जो हमें resistance लगाया है यह resistance हमने लगाया है तो इस resistance की मेरी value क्या होगी इस resistance की भी तो कुछ value होगी और वो resistance की value हम कैसे निकालेंगे वो resistance की value हमको निकालने के लिए हमको यह समझना होगा यह resistance हम लगा क्यों रहे हैं? हमारा प्रस्ण क्या है? हमारा प्रस्ण यहाँ पर हमारा सवाल यह है कि यह resistance हमारा कितने value का होगा? यह resistance मेरा यहाँ पर जो मैंने resistance लगाया है यह कितने value का होगा तो यह resistance कितने value का होगा यह चीज जानने के लिए हमको यह जानना होगा यह resistance हम लगा क्यों रहे हैं यह resistance हम क्यों लगा रहे हैं तो आपका जवाब आएगा यह resistance जो acceleration है जो acceleration है उस acceleration को damped करने के लिए आप यह resistance लगा रहे हैं तो अगर इस axillation को damped मान लिया जाए, अगर axillation damped हो गया, तो उस time आप जानते हो frequency आपकी 0 होगी, जैसे कि DC होता है, DC में, यह आपकी DC current होती है, DC में कोई axillation नहीं होता है, इसलिए DC की frequency आप 0 मानते हो, मानते हो कि नहीं मानते हो, तो आप इसी axillation को तो damped करना चाहते हो, तो यहाँ पर आप frequency कमान क्या रख दोगे, 0 रख दोगे, तो यहाँ पर आप लिखिएगा, यहाँ पर आप लिखिएगा, condition लिखिएगा, यह आपकी condition है, अगर F बराबर 0 हो जाए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, नो आक्सिलेशन होगा आपका आक्सिलेशन क्या हो जाएगा खतम हो जाएगा तो यही चीज आप यहाँ पर रख दीजिए यही चीज यहाँ पर रखते हैं तो f बराबर 0 रख दीए 1 upon 2 pi under root 1 by lc minus 1 upon 4 r square c square यहाँ से आप क्या देखेंगे यह 0 है 0 में 0 के बटे मिलाएंगे 1 upon 2 pi तो यह भी 0 हो जाएगा तो आपका सीधे सीधे क्या बचा भी 1 upon lc minus 1 upon 4 r square c square यह किसके बराबर होगा यह 0 के बराबर होगा तो अगर इस दोनों साइट का हम work कर दें दोनों साइट का हम work कर दें तो यह क्या आ जाएगा 1 upon lc minus 1 upon 4 r square c square बराबर 0 यहां से आप देखिए अब इसका work हो गया इसका work हो गया इसर work होगा तो root का work करेंगे तो root हट जाएगा 0 का work करेंगे तो 0 ही मारा बचेगा वही चीज़ हम लिख दिये हैं आप इसको लिख जिए 1 upon lc इसको पच्छांतर कर दीजिए राइट हैंड साइड ले जाएगे तो यहां से आप देख रहे हैं कि c से c आपका यह कट गया c इधर कट गया इधर का यह square आपका कट गया तो आपका आता यहां से है r square बराबर r square बराबर l upon 4 c square l upon 4 c square तो r बराबर हो जाएगा root c square नहीं बचा सुरी यहां c का square था square मेरा कट गया एक c कटा तो इधर का square चला जाएगा तो यहां पर मैं लिखिए हूँगा l upon 4 c और यह जो r square था पच्छांतर करके left hand side हमने ले लिया तो यहां पर बचा 4 c तो आप यहां पर यह देखते हैं आपका resistance का मान आता है 1 by 4 का आप root ले लेंगे तो 1 by 2 आ जाएगा और यह आएगा under root l by c यह आपका क्या है यह आपका resistance का मान है यह आपका कहलाता है critical resistance it is called critical critical resistance critical resistance critical resistance का मतलब यह हुआ critical resistance का मतलब यह हुआ कि आप अगर इस मान का अगर इस value का इस value का आप अगर resistance लगा देंगे तो बिल्कुल भी Oxilation Surkits में Não होगा इसका मतलब यह होगा अगर आप इसको समझना चाहें अगर फिर wehar Volmeter की भासा में कहें तो अगर यह मेरा कोईivalmeter था यह की needle थी यह आपकी needle थी यहां पर यह 230 volt लिखा है तो अगर इसमें हम कोई भी अगर इसमें हम कोई भी damping provide ना करें इस volt meter में हम कोई भी बिल्कुल भी damping ना provide करें तो जैसे इसमें 230 volt की हम supply connect करेंगे यह 230 volt के पास यहाँ पर 0 है यहाँ पर 0 है यहाँ पर 0 है और यह 0 से बढ़ेगा 230 तक आएगा और यह आके ऐसे यहाँ पर fluctuate करता रहेगा करता रहेगा ऐसे ही करता ही रहेगा लेकिन अगर यहाँ पर हमने damping provide कर दिया अगर हमने यहाँ पर damping provide कर दिया तो यह यहाँ पर आएगा हलका सा fluctuate होने के बाद रुक गया तो अगर यह जो हम damping यहाँ पर provide करते हैं अगर उस damping की damping के value थोड़ा सा कम रहे गई अगर थोड़ा सा कम रहे गई तो ये 0 से आगे बढ़ेगा 230 पर आए ये damp करेगा लेकिन ये थोड़ा से ज़ादा देर तक ऐसे damp करता रहेगा ये fluctuate करते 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 फिर यहाँ पर जाके इस्थिर होगा लेकिन अगर एक्दम एक्चुल मान का हम फ्रिक्शन देद एक्चुल जितना हमको चाहिए वह सीधे जीरो से उठेगा सीधे जाएगा यहां पर यह 230 पर रुख जाएगा ना तो आगे होगा ना तो पीछे होगा तो किटिकल रजिस्टेंस का मतलब यही हुआ जैसे यह जीरो से सीधे बढ़ा हमारा पॉइंटा सीधे 230 पर आके रुख गया हला कि आप जो भी वोल्ट मीटर अपने घरों में देखते हैं या कहीं बाहर देखते हैं सब में डैंपिंग रहती है लेकिन आप देखते हैं कि जैसे ही या तो आप जब डिप्लो रुख जाता था लेकिन अगर क्रिटिकल डैंपिंग की बात की जाए तो वहां पर बिल्कुल भी आकसिलेशन नहीं होना चाहिए तो जीरो से बढ़ेगा सीधे 230 पर जाके रुख जाएगा तो यही चीज यहां पर हो गया जो क्रिटिकल रजिस्टेंस की जो मेरी वैलू है critical resistance की value का मतलब यह हुआ जो मेरा damping के बाद जो मेरा wave बना जो मेरा damping के बाद wave बना वो बिल्कुल भी fluctuate नहीं करेगा वो जाएगा system voltage के बराबर आके रुक जाएगा या तो कहें कि recovery voltage के बराबर जाकर रुक जाएगा यहां तक आपको बात समझ में आ गई होगी अगर इस resistance की value यहां पर जो हमने resistance किया है connect अगर इसकी value 1 by 2 under root L by C के बराबर हुआ तो यह कहलाएगा critically damped critically damped का मतलब होता है कि इसमें बिल्कुल भी fluctuation नहीं होगा जाके यह चीज यहां पर रुक जाएगी अगर इससे कम हुआ या इससे जादा हुआ यह जो critical resistance है अगर critical resistance है जो हमने resistance लगाया है अगर उसका मान उससे कम रहा या उससे जादा हुआ तो उस condition में क्या प्रभाव पड़ेगा तो एक बार फिर से हम voltmeter का example लेते हैं यह voltmeter है यहां पर यह 0 है इधर हम 230 volt लिखते हैं अगर यहां आता 230 यह मेरा 0 है तो अभी मेरा मान लिजे यह मेरा pointer है और यह pointer कहां से start करता है यह pointer मेरा 0 से start करता है 230 के और जाता है अगर आप क्यों समझेगा critical damp का मतलब क्या हुआ अगर critical damp से अगर कम damp किया जाएगा तो उस condition में यह जो pointer है यह जो pointer यहां से बढ़ेगा और यह ऐसे बार बार ऐसे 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 fluctuate करता रहेगा करते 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 काफी देर बाद यहां पर रुकेगा बास समझ रहे होंगे अगर critical damp की बात किये जाए जब critical damp के बराबर अगर मान लगा देंगे तो उस time होगा क्या 0 से बढ़ेगा सीधे जाएगा 230 पर जाके रुक जाएगा लेकिन अगर critical damp से अधिक अगर critical damp से अधिक value लगा दी जाए तो वो 0 से बहुत धीरे धीरे बढ़ेगा बहुत धीरे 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 बहुत धीरे धीरे हो सकता 2 घंटा, 4 घंटा, 10 घंटा लग जाए 230 voltage पहुँचने में तो हम क्या चाहते हैं कि हम critical damp के आसपास critical resistance के आसपास का ही resistance सेलेक्ट करें अगर critical resistance के बराबर resistance हम सेलेक्ट कर पा रहे हैं तो ये हमारे लिए ज़्यादा अच्छा होगा, तो आए इसी चीज़ को थोड़ा सा point wise हम निख लेते हैं ये मैं इसको हटाता हूँ और मैं समझता हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा तो आप समझ पा रहे होंगे कि resistance की value हमारी कितनी होनी चाहिए resistance की value मेरी होना चाहिए 1 upon 2 under root L by C अगर ये रहा resistance तो ये मेरा कहलाएगा critically damped ये मेरा क्या कहलाएगा critically damped अगर इससे कम हुआ तो आक्सेलेशन होगा इससे कम हुआ तो होगा लेकिन कम अक्सेलेशन होगा अगर resistance नहीं होता उस time में तो ज़्यादा ही होता तो अब यहाँ पर लिखिएगा if value of value of r r मतलब critical resistance less than less than 1 by 2 under root L by C तो यहाँ पर लिख दीजिए आक्सेलेशन आकर यहाँ पर लिख लीजिए यहाँ तो आप लिख सकते no there will be oscillation there will be there will be oscillation oscillation there will be oscillation अगर आपके resistance की value r के बराबर है critical resistance के बराबर है तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं no oscillation no oscillation अब यहाँ पर अगर मान लिजए आर के resistance की value 1 by 2 under root L by C से अधिक है तो आक्सेलेशन तो नहीं होगा लेकिन हो सकता है लेकिन हो सकता है recovery voltage की value पहुंचने तक recovery voltage के मान पहुंचने में बहुत ज़्यादा time लग जाए आपको मैं यह चीज समझा चुका हूँ यह आपको और ज़्यादा clear हलाकि अभी बहुत ही कम ही बताया गया इसके बारे में अगर इसमें और detail जानना है तो और detail आप तभी समझ पाएंगे जब आप control system के बारे में पढ़ेंगे वहाँ से आपको समझ में आ जाएगा कि R की value हम कितना select करेंगे तो कब आपका जल्दी settle होगा point या उसका settling time क्या होगा यह चीज जब आप control system पढ़ेंगे तब आप समझ पाएंगे अभी आप इतना आप objective की लिहाज से इतना objective की लिहाज से आप याद कर लिजेगा जब आप control system पढ़ेंगे तो आपको यह समझने की जरूरत ही नहीं होगे आपका अपने से clear हो जाएगा ठीक है जब आप control system पढ़ेंगे तो अपने आप यह clear हो जाएगा और आपको control system पढ़ाया जाएगा कोई नहीं कोई से आप control system पढ़ायेंगे तो इसमें एक दो पॉइंट और लिख लिजिए जैसा कि यह resistance switching का यूज कहां करते हैं यह आपको पता ही है आप इसको लिख लिजिए resistance resistance switching resistance switching resistance switching का प्रयोग resistance switching का प्रयोग air blast ABCB के मतलब air blast air blast circuit breaker में करते हैं resistance switching का प्रयोग air blast circuit breaker में करते हैं अब आप यह तो आप समझ भी गए है और दूसरा आप यह भी जानते हैं कि resistance switching का प्रयोग कहां पर करते हैं current chopping की घटना को reduce करने के लिए करते हैं या current chopping की घटना हो या cast to current को break करने के लिए आप resistance switching का use करते हैं वो क्यों करते हैं क्यों करते हैं क्योंकि जब आप current chopping की घटना होती तो उस time भी voltage develop होता है जिसे हम prospective voltage कहते हैं या जब आप cast to current voltage break करते हैं तो उस time भी voltage develop होता है चाहे आप current chopping हो चाहे small inductive current break करें चाहे आप cast to current break करें दोनों के condition में voltage surge develop होता है और उसको reduce करने के लिए आप क्या करते हैं resistance switching करते हैं रजिस्टेंस switching से होता क्या है वो क्या करता है वो heat के farm में convert करके acceleration को समाप्त कर देता है resistance switching का का क्या होता है जो acceleration है उस acceleration को heat के farm में convert करके वो समाप्त कर देता है तो यहाँ पर लिखिएगा resistance switching की सहायता से resistance switching की सहायता से resistance switching की सहायता से small inductive current small inductive current small inductive current तथा capacity current तथा capacity current capacity current को आसानी से आसानी से आसानी से break break किया किया जा सकता है आसानी से break किया जा सकता है अब आपके एक point और बचता है अगला point यह है अगला point यह है कि यहाँ पर आप देखते हैं इसकी सहायता से आप लिखिए इसकी सहायता से इसकी सहायता से इसकी सहायता से आर आर वी तथा रिस्ट्राइकिंग इसको मैं उटाता हूँ तथा रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज पीक का मान भी घटता है अब यह कैसा घटता है मैं बोल ला हूँ आर रवी रेट आप राई जा रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज का मान घटता है वो कैसे घटता आप देखिए आप देखिए मेरी आक्सिलेटिंग जो मेरा आक्सिलेटिंग वेवे देखिए कैसे बढ़ रहा है ये ऐसे बढ़ रहा है और ये इसकी तुलना मेरा जो डैम टरी स्ट्राइकिंग वोल्ट ये देखिए धीरे धीरे बढ़ रहा है ये वाला मेरा ज्यादा तेज बढ़ रहा ह तो मेरा वोल्टेज का मान है वो इतना होता है लगवाग यहां के बराबर होता है जब मैं resistance switching नहीं यूज करता हूँ तो आप देखिए मेरा इस time time T1 ले लिजिए कोई भी time ले लिजिए time T1 ले लिजिए यहाँ पर voltage कितना है यह इतने के बराबर है जब हमने resistance switching यूज किया तब मेरा voltage कितना है इतना है तब मेरा कितना voltage इतना है तो आप देख रहे हैं कि resistance switching यूज करने से rate of rise of restriking voltage मलब कि restriking voltage बढ़ने की दर restriking voltage की बढ़ने की दर क्या हो गई कम हो गई जब मेरा resistance जब मेरा resistance switching नहीं यूज होता था तो इतने ही समय में मेरा voltage कितना बढ़ जाता था restriking यतना बढ़ जाता था लेकिन जब हमने resistance switching यूज किया तो इतने ही समय में मेरा voltage इतना ही बढ़ पाया तो इससे हमारा क्या पता चला rate of rise जब restriking voltage का मान हमारा गटा और साथ ही साथ हम क्या बोल रहे है restriking voltage peak का मान भी गटता है restriking voltage peak restriking voltage peak मेरा यहां पर है देखिएगा भी restriking voltage peak यह है और लेकिन जब हमने resistance switching यूज किया तो मेरा उसका मेरा peak restriking voltage का peak मेरा कितना है कि यह इतने के बराबर है और यह कितने के बराबर है यह recovery voltage के बराबर है तो आप यहां से देख पा रहे होंगे कि rate of rise जब restriking voltage भी घटता है और साथ ही साथ restriking voltage peak का भी मान घटता है तो यहां से आप इतनी बाते resistance switching से आप लोग समझ पा रहे होंगे अब चलिए आप को एक बार recall करा देता हूँ फिर मैं इस topic को end करता हूँ तो आपने यह क्या देखा कि आपका पुरा पिछला टापिंग था current chopping था current chopping में आपने यह देखा था कि current chopping की घटना होती ही तो prospective voltage डेवलाप होता है और उसमें आपने एक टर्म यह लिखा था कि इसको reduce करने के लिए हम resistance switching का यूज करते हैं तो आप जब resistance switching का हाँ यूज करते हैं reduce कर देता है या heat के फार्म में convert करके right mask here में destroy कर देता है जिससे जो मेरा acceleration है वो damped हो जाता है तो इससे मेरा फाइदा क्या हुआ current chopping में जो मेरा voltage surge develop हुआ striking voltage में मेरा surge develop हुआ वो surge क्या हो गया reduce हो जाता है तो ये मेरा current chopping का फाइदा हुआ चलिए साथियो अब मैं अपने topic को close करता हूँ thank you बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का